हे गाइस, कैसे हैं आप? उम्मीद करता हूं आप सभी अच्छे होंगे। सो गाइस, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं how to change hotspot password in Tecno Pova New. So guys, आज की इस वीडियो में आपको बताने वाला हूं कि आप हॉटस्पॉट के पासवर्ड को कैसे चेंज कर पाएंगे और इसकी कुछ सेटिंग बताने वाला हूं आपको। तो वीडियो को एंड तक देखना, वीडियो को बिल्कुल भी स्किप नहीं करना है। तो चलिए दोस्तों, बिना टाइम गवाए वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पर आपको नोटिफिकेशन बार में जाना होगा, एक बार और स्वाइप कर लेना है आपको। इसके बाद यहाँ पर आपको हॉटस्पॉट मिल जाता है, तो इस पर आपको प्रेस करके रखना होगा। यहाँ से इसे ऑन कर देंगे तो ये आपका हॉटस्पॉट ऑन हो चुका है। अब यहाँ से आप लिमिटेड लगा सकते हैं, जैसे लिमिट लगा सकते हैं वन टाइम डाटा की, जैसे कितना डाटा आपका खर्च हो एक बार में। तो यहाँ पर डाटा लिमिट पे जाएंगे और यहाँ से आप एक जी बी कर सकते हैं या फिर मात्र पाँच सौ एम बी किसी दूसरे को देना चाहते हैं तो यहाँ पर जी बी पे क्लिक करेंगे और एम बी पर करना है, ओके कर देना है। तो सिर्फ पाँच सौ एम बी आपकी दूसरा बंदा यूज कर सकता है, इससे ज़्यादा आपकी एम बी यूज नहीं कर सकता है। अब आपको यहाँ से इसको ऑन कर देना है लिमिट को। अब यहाँ से आपको बैक चले जाना है। बैक जाने के बाद यहाँ पर आपको मिल जाता है HotspotSetting, तो इस पर आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपकी जो है ए, ए बी बैंड जो है 2.4 गीगाहर्ट्ज़ हो रखी है, तो इसे आप बढ़ाकर 5 कर सकते हैं, 5.0 गीगाहर्ट्ज़ कर सकते हैं। नेक्स्ट आपको पासवर्ड चेंज करना है तो पासवर्ड पर क्लिक करेंगे और यहाँ से इस पर इस तरीके से आपको इसे डिलीट कर देना है और यहाँ से आप अपना कोई भी न्यू पासवर्ड जनरेट कर सकते हैं, सिंपल सा, या अपना नाम वगैरह लिख सकते हैं। ओके, सेव HotspotSetting कर देनी है। अब आपका पासवर्ड चेंज हो चुका है। अब आप किसी भी Phone में हॉटस्पॉट कनेक्ट कर सकते हैं इस पासवर्ड से। तो आज की इस वीडियो में इतना ही दोस्तों, मिलते हैं एक नेक्स्ट इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ।